नमस्कार, आज दो खबरें दोनों cbi से जुड़ी हुई हैं। तो पूर्व महामहिम और इस देश में किसानों के सबसे बड़े मसीहा अपने को समझने वाले सत्यपाल मलिक तक cbi पहुँच गई। महामहिम बाहर निकले रा-, राजभवन से और cbi उनके दरवाजे पर। तो cbi ने गुरुवार को उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया। उन्होंने एक आरोप लगाया था कि उनको 300 करोड़ का रिश्वत दी जा रही थी दो फाइलें क्लियर करने के लिए। एक जम्मू कश्मीर के राज्य कर्मचारियों के स्वास्थ्य बीमा से जुड़ी योजना की फाइल थी और दूसरी ये एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए जो है उसके, अ, सिविल कंस्ट्रक्शन को लेकर 2200 करोड़ का प्रोजेक्ट था, उसके कंस्ट्रक्शन को उसको लेकर उसकी फाइल थी। और उन्होंने आरोप लगाया कि ये दोनों फाइलें एक रिलायंस ग्रुप को देने का दबाव था, दूसरा संघ के एक पदाधिकारी का दबाव था एक निजी कंपनी को देने का। और दोनों जगहों से इस बात का खंडन हुआ। उसके बाद रा-, अ, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि बड़ा गंभीर मामला है, इसकी जांच cbi के हवाले कर देते। तब से र-, सत्यपाल मलिक साहब की हालत ख़राब है। अब उनका बयान हो गया। बयान में उन्होंने एक अफसर का नाम लिया है, आईएएस अधिकारी का, जिसके बारे में कहा कि उन्होंने प्रस्ताव दिया था। अब उनसे पूछताछ होगी। तो जांच का दायरा अब सिमट रहा है। अब, अब जो इम्यूनिटी मिली हुई थी उनको राज्यपाल के रूप में, वो इम्यूनिटी उनकी ख़त्म हो चुकी है। तो अब वो सामान्य नागरिक हो गए हैं और cbi उनसे उसी तरह से पूछताछ कर सकती है। और हो सकता है अगली जो बातचीत हो cbi की, उसके लिए cbi उनको रिमांड में ले और पूछताछ करे। तो मामला अब जो है गति पकड़ चुका है। दूसरा मुद्दा है, दूसरी खबर है बिहार से, वो भी cbi की है। लालू प्रसाद यादव का जो रेल मंत्री का कार्यकाल था, वो भ्रष्टाचार का पूर, की पूरी एक कहे, कहे का समंदर जैसा था। गंगोत्री कहने जा रहा था, लेकिन गंगोत्री तो शु-, शुद्ध है, पा-, पावन है, इसलिए गंगोत्री का नाम नहीं लिया। वो, वो उस समय उन्होंने जितना संभव था सब भ्रष्टाचार किया। तो नया मामला जो है, पहले तो आईआरसीटीसी में तेजस्वी यादव के खिलाफ चार्जशीट हो चुकी है और लालू प्रसाद यादव के अलावा, अ, ती-, तीन पांच और अफसर हैं। अब ये मामला है लैंड फॉर जॉब, यानी रेलवे में नौकरी के बदले ज़मीन दीजिए। तो जो अभ्यर्थी थे उनको एवजी तौर पर रखा जाता था, यानी सब्स्टिट्यूट के तौर पर। और जब वो ज़मीन परिवार के नाम ट्रांसफ़र कर देते थे, किसके किसके नाम ज़मीन ट्रांसफ़र हुई है? राबड़ी देवी के नाम, लालू प्रसाद यादव की पत्नी और पूर्व मुख्यमंत्री, उनकी दो बेटियों मीसा भारती और हेमा यादव। और ये, ये दिखाया ये गया है कि हमने ये ज़मीन खरीदी, तो सेल डीड के जरिए ये ट्रांसफ़र हुआ है। तो देखने में लगता है कि बड़ा लीगल मामला है, लेकिन फंसे कहाँ? फंसे इसलिए कि आप मार्केट रेट से नीचे तो खरीद सकते हैं, ये तो बात समझ में आती है, लेकिन सर्कल रेट से भी नीचे खरीदी गई है ज़मीन।
और सब पटना की प्राइम प्रॉपर्टी है। और जिन लोगों ने बेची है, कहा जा रहा है बेच, बेचने की बात जो कही जा रही है, उन सबको रेलवे में नौकरी मिली है। तो उनको नौकरी मिली है रेलवे में, उनको पहले जो है सब्स्टिट्यूट रखा गया, फिर रेगुलराइज कर दिया गया जब ज़मीन ट्रांसफ़र हो गई। और उसके अलावा जिन लोगों को नौकरी मिली उनमें से ज़्यादातर ने फर्जी सर्टिफिकेट जमा किए हैं। तो कुल मिला के घेरा लालू प्रसाद यादव के परिवार के इर्द गिर्द और कसता जा रहा है। और यही दो मामले हैं जिनकी जांच की लगातार नीतीश कुमार मांग कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी पर और केंद्र सरकार पर दबाव डाल रहे थे कि जल्दी कीजिए, क्यों नहीं कर रहे हैं? और अब हो गया है। अब क्या करेंगे नीतीश कुमार? अब जो जो चार्जशीट फाइल हुई है, इस पर अगर कॉग्निजेंस कोर्ट लेती है, उसके बाद चार्जेस फ्रेम होते हैं, तो इन सब की गिरफ्तारी तय मानिए। उसके बाद बिहार की राजनीति में कौन सा भूचाल आएगा, इसका इंतज़ार कीजिए। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।